हेलो दोस्तों नमस्कार मैं रविंच अधरी स्वागत आप सभी का हमारी यूटूब चैनल यूटूबर नित में दोस्तों आज हम बात करेंगे मोतियाविंद अप्रेशन के बारे में यदि आपने अपनी आखों की जांच कराए होगी और हस्पिटल में गए होंगे वहाँ पर जाने पर काउंसलर यही सवाल करते हैं कि आप लेंस कौन सर डलवाएंगे तो इस कन्फूजन में बहुत सारे लोग पड़े रहते हैं कि क्या लेंस एक ही टाइप का होता है और पैसा अलग-लग डाक्टर लोग ले लेते हैं या फिर लेंस अलग-अलग टाइप के भी होते हैं उम्र के साथ में भी लेंस होते हैं यह बहुत सारी लोगों के पास बड़े हुए होते हैं तो इस वीडियो को पूरा अंतक देखिए तो ये सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा कि लेंस कितने टाइप का होता है और हम एक कौन सा लेंस डलवाना चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए ओसे पहली बात है दोस्तो की कई सारी तो ये कुछ लोगों के मन में भरम होता है कि लेंस एक ही होता है लेकिन दाक्टर लोग इधर उदर भूमा करके पैसा जवदा ले लेते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है इस वीडियो में आप अंद तक अगर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि लेंस की क्या क्वाल्टी होती है और क्यों पैसे का चार्ज किया जाता है तो लेंस की कुछ क्वाल्टी यह हैं जिसको आपको हम बता रहे हैं उसके स्क्वारेज यह दोनों लेंस जो होते हैं हाड क्वाल्टी के होते हैं यानि कि यह इंसीजन यानि कि चीरा टेक्निक से इसको इंप्लांट किया जा सकता है दूसरा होता है हाइड्रोफिलिक foldable lens होते हैं और अगला होता है hydrophobic तो hydrophobic में भी कई सारी quality होती है hydrophilic में भी थोड़े थोड़े feature कुछ बढ़ा घटा करके उसमें feature डाले जाते हैं जिसके काड़ lens का charge अलग-अलग हो सकता है और यह charge अलग-अलग state में अलग-अलग भी हो सकता है तो हमने आपको बताया Pama, Pama Squares, Hydrophilic, Hydrophobic चार टाइप के lens मुखेता आपको बताए इसमें भी छोटे-छोटे feature add किये जाते हैं तो कुछ variation इसमें भी आ जाता है तो मैं आपको lens दिखा देता हूँ यह है हमारा Pama Squares lens है यह ठीक है तो यह hard quality के lens होते हैं इसको आप चीरा विदी से ही implant कर सकते हैं क्योंकि यह fold level lens नहीं होते हैं इसके लावा जो hydrophilic lens होते हैं वो fold level आते हैं जैसे कि यह है हमारा Acry Fold अपका सामी का है Acry Fold इसमें लिखा हुआ है Aspheric optics with 360 square edge hydrophilic यह hydrophilic है बट यह square edge है इसके आगे आपका है यह Nano Aspheric है इसमें आपको blue block की quality मिलेगी जैसे आप चस्मा वर्वाने गए होंगे तो उसमें blue light filter वाले चस्में भी बनते हैं उसमें इसी type का यह hydrophilic की quality में blue block का feature दिया गया है तो इसके charge में differentiation जरूर आएगा उसके बाद होता है hydrophobic hydrophobic क्या होते हैं यह सबसे अच्छा material का होता है तो यह lens हमारे हिसाब से किसी भी ब्यक्ति को hydrophobic lens ही डलवाना चाहिए उसके कुछ benefit होते हैं उसके कुछ feature होते हैं इसको मैं अलग वीडियो में बताऊंगा उसके क्या-क्या फायदे होते हैं और क्यों इस lens का हमें choose करना चाहिए तो यह होता है hydrophobic lens hydrophobic lens की एक मुख्य quality यह होती है यह जो सारे lens पड़े हुई हैं हमारे पास यह lens यह आप implantation करवा रहे हैं मुतियाबिंद आप्रेशन में तो इन सब lens में इदि आपको diabetes है या blood pressure है या फिर heart की समस्या या फिर neuro की समस्या या कोई आपको लंबे समय से दवा चल लई है तो ऐसे condition में इन सब lens पे दुबारा lens पर जिल्ली बन जाती है यानि कि PCO बन जाता है तो पुना रोषनी घटने लगती है लेकिन ये सब चीजें जो है इसको अधि आप फटाना चाहते हैं कि हमको दुबारा उस lens पर जिल्ली ना बने तो आप हाइडरोफोबिक lens का चूज कर सकते हैं इस lens पर कोई भी जिल्ली बनने के चांस नहीं होते है एकात परसंट होता है किसी किसी में बन जाता है लेकिन वह लगबग 99% नहीं बनता है लेकिन इन सब lens में क्या होता है कि 99% जिल्ली बनने का चांस जरूर होता है चाहे वह एक महीने में हो जाए चाहे 6 महीने चाहे एक साल चाहे दो साल चाहे दस साल कभी ने कभी इसमें जिल्ली आही जाती है लेकिन हाइड्रोफोबिक में ऐसा रिसेज्स में पाया गया है कि बहुत कम लोगों में बहुत रेर लोगों में जिल्ली बनते हैं तो अब इसके साथ में आप एज का भी फैक्टर निकाल सकते हैं कोई भी लेंस आप डलवाएंगे चाहे पामा हो चाहे हड्रोफोबिक हो तो जब तक आपका जिंदगी है तब तक ये लेंस चलते हैं इसमें कोई समस्या नहीं होती है बस यह जो आपको बीच में क्वाल्टी बताए यही समस्या होती है इसलिए लोग पूछते हैं कि ये लेंस की लाइफ कितनी रहेगी कितना दिन चलेगा तो यही सब बीच में थोड़ा अंतर होता है तो इसके लिए मैं इसको रिकमेंड करता हूँ कि हाँ ये हाइड्रोफोबिक लेंस का चुनाओ करें तो ज्यादा बैतर होगा तो उम्मीद है वीडियो में आपको समझ में आयोगा कि हमें मोतियव इंद आप्रेशन कराने के दोरान में किस टाइप के लेंस का चुनाओ में करना चाहिए चाहिए किसी भी कमपनी का हो तो य ये है ये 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 है लो ये है ये इस ट्यकला बाद कर दो ये है किस equity कि कि लेंस, पूरिके लेख डिकेव ले अभी कि हमेंद तil从 किषए।